आप सभी को मेरा नमस्कार। आप अपने YouTube channel CK Hindi Sagar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कक्षा दस के विद्यार्थी, आज आप लोग कृतिका का किताब पढ़ेंगे, अध्याय एक पढ़ेंगे, जिसका शीर्षक है Mata Ka Anchal, जिसके लेखक शिवपूजन सहाय हैं। चलते हैं, प्रारंभ करते हैं। जहाँ लड़कों का संग तहाँ बाजे मृदंग, जहाँ बूढ़ों का संग तहाँ खर्चे का तंग। यानी जहाँ लड़के रहेंगे वहाँ उदंड होगा, जहाँ बूढ़े रहेंगे वहाँ पैसा खर्चा होगा। आगे देखते हैं। हमारे पिता तड़के उठकर निबट नहाकर पूजा करने बैठ जाते थे। हम बचपन से ही उनके अंग लग गए थे। माता से केवल दूध पीने तक का नाता था, इसलिए पिता के साथ ही हम भी बाहर की बैठ बैठक में ही सोया करते। वह अपने साथ ही हमें भी उठाते और साथ ही नहला धुलाकर पूजा पर बिठा लेते। हम भभूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लगते थे। कुछ हंसकर, कुछ झुंझलाकर और कुछ डांट कर वह हमारे चौड़े लीलार में त्रिपुंड कर देते थे। हमारे लीलार में यानी मस्तक में भभूत खूब खुलती थी। सिर में लंबी लंबी जटाएं थी। भभूत रमाए से हम खासे बम भोला बन गए थे। आगे देखते हैं। पिताजी हमें बड़े प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते, पर असल में हमारा नाम था तारकेश्वर नाथ। हम भी उनको बाबूजी कहकर पुकारा करते और माताजी और माता को मैया। जब बाबूजी रामायण का पाठ करते तब हम उनकी बगल में बैठे बैठे आईने में अपना मुंह निहारा करते। जब वह हमारी ओर देखते तब हम कुछ लजाकर और कुछ मुस्कुराकर आईना नीचे कर देते थे। वह भी मुस्कुरा पड़ते थे। पूजा पाठ कर चुकने के बाद वह राम नाम लिखने लगते। अपनी एक रमा अपनी एक रामनामा बही पर हजार राम नाम लिखकर वह उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांध कर रख देते। फिर फिर क्या होता है, आगे देखते हैं अगले पेज पर। देखिए यहाँ पे कुछ मनोरम चित्र है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। चलते हैं आगे पेज पर लेकर।
देखिए यहाँ पे बाबूजी हैं, देख पा रहे हैं आप लोग, ये छोटा सा बालक है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। चलते हैं आगे की ओर लेकर आपको अगले पेज पर। पाँच सौ बार कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियां में लपेटते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते थे। उस समय भी हम उनके कंधे पर विराजमान रहते। जब वह गंगा में एक दूसरे जब वह गंगा में एक एक आटे की गोलियां फेंक कर मछलियों को खिलाने लगते, तब भी हम उनके कंधे पर बैठे बैठे हंसा करते। जब वह मछलियों को चारा देकर घर की ओर लौटने लगते, तब बीच रास्ते में झुके हुए पेड़ों की डालों पर हमें बिठाकर झूला झुलाते थे। कभी कभी बाबूजी हमसे कुश्ती भी लड़ते। वह शिथिल होकर हमारे बल को बढ़ावा देते, यानी वह कमज़ोर होकर हमें मजबूत प्रदान करते हैं और हम उनको पछाड़ देते थे। यह उतान पर जाते और हम उनकी छाती पर चढ़ जाते। जब हम उनकी लंबी लंबी मूछ उखाड़ने लगते, तब वह हंसते हंसते हमारे हाथ हमारे हाथों को मूछों से छुड़ाकर उन्हें चूम लेते थे। फिर जब हमसे खट्टा और मीठा चुम्मा मांगते, तब हम बारी बारी कर अपना बायां और दाहिना गाल उनके मुंह की ओर फेर देते थे। बाएं का खट्टा चुम्मा लेकर जब वह दाहिने का मीठा चुम्मा लेने लगते, तब वह अपनी दाढ़ी या मूछ हमारे कोमल गालों पर गड़ा देते थे। हम झुंझलाकर फिर उनकी मूछ नोचने लग जाते थे। इस पर वह बनावटी रोना इस पर वह बनावटी रोना रोने लगते और हम अलग अलग और हम अलग खड़े खड़े खिलखिलाकर हंसने लग जाते थे। उनके साथ हंसते हंसते जब हम घर आते, तब उनके साथ ही हम भी चौक पर खाने बैठते। वह हमें अपने ही हाथ से फूल के साथ कटोरे में गोरस और भात सान कर खिलाते थे। जब हम खाकर अफर जाते तब मैया थोड़ी और खिलाने के लिए हठ करती थी। वह बाबूजी से कहने लगती, आप तो चार दाने के साथ कौर बच्चे के मुंह में देते हैं। आप चार चार दाने के कौर बच्चे के मुंह में देते हैं, देते जाते हैं। इससे वह थोड़ा खाने पर भी समझ लेता है कि हम बहुत खा गए हैं। आप खिलाने का ढंग नहीं जानते, बच्चे को भर मुंह कौर खिलाना चाहिए।
जब खाएगा बड़े बड़े कौर, तब पाएगा दुनिया में ठौर। यहाँ पे एक लाइन की कविता थी जिसे आप लोगों ने सुना। देखिए, मैं खिलाती हूँ, मर्दुए क्या जाने कि बच्चों को कैसे खिलाना चाहिए, मतलब मर्द क्या जाने। और महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता है। यह कह वह थाली में दही भात शांति और अलग अलग तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर आदि के बनावटी नाम से कौर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खा, न जल्दी खा लो, नहीं तो उड़ जाएंगे। पर हम उन्हें इतना जल्दी उड़ा जाते कि उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। आगे देखते हैं अब। जब हम सब बनावटी चिड़ियों को चढ़ कर जाते थे तब बाबूजी कहने लगते, अच्छा अब तुम राजा हो, जाओ खेलो। बस हम उठकर उछलने कूदने लगते थे। फिर रस्सी फिर रस्सी में बंधा हुआ काठ का घोड़ा लेकर नंग धड़ंग बाहर गली में निकल जाते थे। जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तब हमारे लाख छटपाने छटपटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल ही देती थी। हम रोने लगते और बाबूजी उस पर बिगड़ खड़े होते, पर वह हमारे सिर में तेल बोथ कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी। फिर हमारी नाभि और लार में काजल की बिंदी लगाकर चोटी गूंथती और उसमें फूलदार लट्टू बांधकर रंगीन कुर्ता टोपी बना देती थी। हम खासे कन्हैया बनकर बाबूजी की गोद में खिसकते खिसकते सिसकते सिसकते बाहर आते थे। अब आगे देखते हैं। बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाले बालकों का एक झुंड मिल जाता था। हम उन खेल साथियों को देखते ही सिसकना भूलकर बाबूजी की गोद में उतर पड़ते और अपनी हमजोलियों के दल में मिलकर तमाशे करने लग जाते थे। तमाशे भी ऐसे वैसे नहीं, तरह तरह के नाटक। चबूतरों का एक कोना ही नाटक घर बनता था। बाबूजी जिस चोटी चौकी पर बैठकर नहाते थे वहीं रंगमंच बनती। उसी पर सरकंडे के खंभों पर कागज का चंदोआ तान कर मिठाइयों की दुकान लगाई जाती। उसमें चिलम के खोचे पर कपड़े के थालों में ढेलों के लड्डू, पत्तों की पूरी, कचौरियाँ, गोली गीली मिट्टी की जलेबियाँ, फट फूटे घड़े के टुकड़ों के बतासे आदि मिठाइयाँ सजाई जाती। ठीकरों के बटखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे बनते। हम ही लोग खरीदार और हम ही लोग दुकानदार। बाबूजी भी दो चार गोरखपुरिये जैसे गोरखपुरिये पैसे खरीद लेते थे। थोड़ी देर में मिठाई की दुकान बढ़ाकर हम लोग खरौदा बनाते थे। धूल की मेड़ दीवार बनती। धूल की मेड़ क्या बनती? दीवार बन जाती। और तिनकों का छप्पर, दातुन के खंभे, दिया सलाई की पेटियों के किवाड़, घने के मुहड़े की चूल्हा चक्की, दिए कड़ाही और बाबूजी का पूजा वाली आचमनी कलछी बनती थी। पानी के घी, धूल के पिसान और बालू की चीनी से हम लोग जोनार ज्योनार तैयार करते थे। हम ही लोग ज्योनार करते और हम ही लोग ही ज्योनार बैठती थी। हम ही लोग की ज्योनार बैठती थी। जब पंगत बैठ जाती थी तब बाबूजी भी धीरे से आकर पात के अंत में जीमने के लिए बैठ जाते थे। उनको बैठते देखते ही हम लोग हंसकर और घरौदा बिगाड़ कर भाग चलते थे। वह भी हँसते हँसते लोटपोट हो जाते थे और कहने लगते कि फिर कब भोज होगा भोलानाथ। अब आगे देखते हैं। कभी कभी हम लोग बारात का भी जुलूस निकालते थे। कनस्तर का तंबूरा बजता, अमोले को घिसकर शहनाई बजाई जाती, टूटे चूहेदानी की पालकी बनती। हम समधी बनकर बकरे पर चढ़ लेते और चबूतरे के एक कोने से चलकर बारात दूसरे कोने में जाकर दरवाजे लगती। वहाँ काठ की पटरियों से घिरे, गोबर से लिपे, आम और केले की टहनियों से सजाए हुए छोटे आँगन में कुल्हे का कलशा रखा रहता था। वहीं पहुंचकर बारात फिर लौट जाती थी। लौटते लौटने के समय कठो खटोली पर लाल ओहार डालकर उसमें दुल्हनिया को चढ़ा लिया जाता था। लौट आने पर बाबूजी ज्यों ही ओहार उघाड़ कर दुल्हन का मुख रखने लगते, त्यों ही हम लोग हंस कर भाग जाते। थोड़ी देर के बाद फिर लड़कों की मंडली जुट जाती थी। इकट्ठा होते ही राय जमती की खेती की जाए। बस चबूतरे के छोर पर घिरनी गड़ जाती और उसके नीचे की गली कुआँ बन जाती थी। मुझ की बटी हुई पतली रस्सी में एक चुक्कड़ बाँध गराड़ी पर चढ़ाकर लटका दिया जाता और दो लड़के बैल बनकर मोट खरीदने लग जाते। चबूतरा खेत बनता, कंकड़ बीज और ठेंगा जल ठेंगा हल जुआठा। बड़ी मेहनत से खेत जोते बोए और पटाए जाते। फसल तैयार होते देर न लगती और हम हाथों हाथ फसल काट लेते थे। काटते समय गाते थे, कैसे देखेंगे। ऊंच नीच में बई कियारी, जो उपजी सो भई हमारी। फसल को एक जगह रखकर उसे पैरों से रौ डालते थे। कसोरे का सूप बनाकर ओसाते और मिट्टी की दिए के तराजू पर तौल कर राशि तैयार कर देते थे। इसी बीच बाबूजी आकर पूछ बैठते थे, इस साल की खेती कैसी रही भोलेनाथ? बस फिर क्या, हम लोगों हम लोग ज्यों का त्यों खेत खलिहान छोड़कर हंसते हुए भाग जाते थे। कैसी मौज की खेती थी। ऐसे ऐसे नाटक हम लोग बराबर खेला करते थे। बटोही भी कुछ देर ठिठक कर हम लोगों के तमाशे देख लेते थे। जब कभी हम लोग ददरी के मेले में जाने वाले आदमियों का झुंड देख पाते तब कूद कूद कर चिल्लाने लगते थे, चलो भैया ददरी, सत्तू पिसान की मोटरी। अगर किसी दूल्हे के आगे आगे जाती हुई वहारदार पालकी देख पाते तब खूब जोर से चिल्लाने लगते थे। कैसे, अब आगे देखेंगे। रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला के कनिया हमार मेहरी। वैसे मतलब गाते थे कभी कराए। इस पर एक बार बूढ़े वर ने हम लोगों को बड़ी दूर तक खदेड़ कर ढेलों से मारा था। उस खसूट छब्बीस की सूरत, उस खसूट खब्बीस की सूरत आज तक हमें याद है। न जाने किस ससुर ने वैसा जमाई ढूंढ निकाला था। वैसा घोड़ा मुआ आदमी अपने कभी नहीं देखा। वैसा घोड़ा मुहा आदमी हमने कभी नहीं देखा। आम की फसल में कभी कभी खूब आंधी आती थी। आंधी के कुछ दूर निकल जाने पर हम लोग बाग की ओर दौड़ पड़ते थे, जहाँ चुन चुनकर घुले घुले गोपी आम चाबते थे। एक दिन की बात है, आंधी आई और पट पड़ गई। आकाश काले बादलों से ढक गया। मेघ गरजने लगे, बिजली कौंधने और ठंडी हवा सनसनाने लगी। पेड़ झूमने और जमीन चूमने लगे। हम लोग चिल्ला उठे।
क्या चिल्ला उठे, कैसे देखते हैं। एक पैसा की लाई बाजार में छितराई, बरखा उधरे बिलाई। लेकिन बरखा न रुकी और भी मूसलाधार पानी होने लगा। हम लोग पेड़ों की जड़ से धड़ से सट गए, जैसे कुत्ते के कान में अठई चिपक जाती है, अंठाई चिपक जाती है। मगर बरखा जमी नहीं, थम गई। बरखा बंद होते ही बाग में बहुत से बिच्छू नजर आए। हम लोग डर कर भाग चले। हम लोगों में बैजू बड़ा ढीठ था। संयोग की बात, बीच में मूसन तिवारी मिल गए। कौन तिवारी? मूसन तिवारी। बड़ा अच्छा नाम इनका है, मूसन तिवारी। बेचारे बूढ़े आदमी को सुझता कम था। बैजू उनको चिढ़ाकर बोला, बुढ़वा बेईमान मांगे करेला का चोखा। हम लोगों ने भी बैजू के सुर में सुर मिलाकर यही चिल्लाना शुरू किया। मूसन तिवारी ने बेतहाशा खदेड़ा। हम लोग तो बस अपने अपने घर की ओर आधी से चले। जब हम लोग न मिल सके तब तिवारी जी सीधे पाठशाला में चले गए। वहाँ से हमको और बैजू को पकड़ लाने के लिए चार लड़के गिरफ्तारी वारंट लेकर छूटे। इधर ज्यों ज्यों ही हम लोग घर पहुँचे त्यों ही गुरुजी के सिपाही हम लोगों पर टूट पड़े। बैजू ने तो नौ दो ग्यारह हो गया, हम पकड़े गए। फिर तो गुरुजी ने हमारी खूब खबर ली। बाबू जी ने यह हाल सुना तब दौड़ते हुए पाठशाला में आए। गोद में उठाकर हमें पुचका पुचकारने और फुसलाने लगे, पर हम दुलारने से चुप होने वाले लड़के नहीं थे। रोते रोते रास्ते में फिर हमारे साथी रास्ते में फिर हमारे साथी लड़कों का झुंड मिला। वे जोर से नाचने और गाने लगते थे। अब आगे चलते हैं अगले पेज पर। कैसे गाते थे? माई पकाई गरर गरर पुआ, हम खाई पुआ ना खेलब जुआ। तो विद्यार्थीगण, ये आपका का अच्छा सा कुछ कविता था। फिर क्या था, हमारा रोना धोना भूल गया। हम हट करके बाबूजी की गोद से उतर कर उतर पड़े और लड़कों की मंडली में मिलकर लगे वहीं तान सुर अलापने। जब तक सब लड़के सामने वाले मकई खेत में दौड़ पड़े, उसमें चिड़ियों का झुंड चर रहा था। वे दौड़ दौड़ कर उन्हें पकड़ने लगे, पर एक भी हाथ न आई। हम खेत से अलग ही खड़े होकर गा रहे थे। क्या गा रहे थे? राम जी की चिरई, राम जी का खेत, खा लो चिरई भर भर पेट। हमसे कुछ दूर बाबूजी और हमारे गांव के कई आदमी खड़े होकर तमाशा देख रहे थे और यही कहकर हंसते थे कि चिड़िया की जान जाए, लड़कों का खिलौना। सचमुच लड़के और बंदर पराई पीर नहीं समझते, मतलब दूसरे की पीड़ा नहीं समझते। एक टीले पर जाकर हम लोग चूहे के चूहों के बिल से पानी उलीचने लगे। नीचे से ऊपर पानी फेंकना था। हम सब थक गए। तब तक गणेश जी के चूहे की रक्षा के लिए शिव जी का सांप निकल आया। वाह भाई, रोते चिल्लाते हम लोग बेतहाशा भाग चले। कोई औधा गिरा, कोई अंटा चीट, किसी का सिर फूटा, किसी के दांत टूटे, सभी गिरते पड़ते भागे। हमारी सारी देह लहूलुहान हो गई, पैरों के तलवे कांटों से छलनी हो गए। देखिए यहाँ पे कुछ मनोरम चित्र है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। चलते हैं आगे की ओर। हम एक सुर से दौड़े हुए आए और घर में घुस गए। उस समय बाबूजी बैठक के ओसारे में बैठकर हुक्का गुड़गुड़ा रहे थे। उन्होंने हमें बहुत पुकारा, पर उनकी अनसुनी करके हम दौड़ते हुए मैया के पास ही चले गए। जाकर उसी की गोद में शरण ली। मैया चावल अमनिया कर रही थी। हम उसी के आंचल में छिप गए। हमें डर से कांपते देखकर वह जोर जोर से रो पड़ी और सब काम छोड़ बैठी अधीर होकर हमारे भय के कारण पूछने लगी, मतलब क्यों डर रहे हो? कभी हमें अंग भर कर दबाती, कभी हमारे अंगों को अपने आंचल से पोंछकर हमें चूम लेती। बड़े संकट में पड़ पड़ गई। झटपट हल्दी पीसकर हमारे घाव पर थोपी गई। घर में कोहराम मच गया। हम केवल धीरे सुर से सा स सा कहते हुए मैया के आंचल में लुके चले जाते थे। सारा शरीर थर थर कांप रहा था, रोंगटे खड़े हो गए थे। हम आंखें खोलना चाहते थे पर वे खुलती न थी। हमारे कांपते हुए होठों को मैया बार बार निहार कर रोती और बड़े लाड़ से हमें गले लगा लेती थी। इसी समय बाबूजी दौड़े आए, आकर झट में हमें मैया की गोद से अपनी गोद में लेने लगे, पर हमने मैया के आंचल की प्रेम और शांति के चंदोवे की छाया न छोड़ी।
विद्यार्थीगण, आप लोगों ने कृतिका अध्याय एक इसको आप लोगों ने पढ़ा है। देखिए, यह पाठ जो आपका था यह माता का अंचल यानी माता का आंचल, ठीक है। अध्याय एक था माता का अंचल यानी माता का आंचल, इसके लेखक रहे शिव पूजन। तो विद्यार्थीगण, इस अध्याय को आप लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा। हम उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को आनंद आया होगा। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।